HareHrishna. तो आज एकादशी है, ये मार्ग शीर्ष का महीना बहुत पवित्र है, कात्यायनी व्रत का महीना है। और फिर इसमें जो एकादशी है तो और अधिक पवित्र है ये। तो इस एकादशी का नाम है उत्पन्ना एकादशी। तो इसका जो महात्म्य है बताया गया है, तो उसे मैं पढ़ के सुनाऊंगा। ये संवाद अर्जुन और श्री krishna के बीच में है। तो भगवान krishna अर्जुन से जब बातें करते हैं तो उन्होंने ये बताया कि एकादशी का बड़ा महात्म्य है। हे अर्जुन, एकादशी का बहुत बड़ा महात्म्य है। जितने यम हैं, नियम हैं, तीर्थ हैं, दान हैं और यज्ञ हैं, तभी तक गरजते हैं जब तक एकादशी नहीं आती है। हैं? तब तक गरजते हैं कि भाई हम तुम्हारे सब पाप दूर कर दें, हम सब पाप दूर कर देंगे। हैं? जितने यम, नियम, तीर्थ, दान, यज्ञ, लेकिन जब एकादशी आती है तो उनकी गर्जना बंद हो जाती है, क्योंकि एकादशी जो है पापों को जो है जितना अधिक दूर करती है उतने और दूसरे दान, यज्ञ, यम, नियम, तीर्थ वगैरह नहीं करते हैं। तो भगवान krishna ये बोलते हैं, तावन गर्जन्ति तीर्थानि दानानि नियमायमां एकादशी न संप्राप्ता यावत् तावन मखा अपि। तो उस समय अर्जुन ने भगवान से पूछा कि हे श्री krishna, सब तिथियों में एकादशी को आपने पवित्र कैसे कहा? अर्जुन का एक प्रश्न है कि सब तिथियों में एकादशी को आपने पवित्र कैसे कहा, मैं उसकी पुरातन कथा सुनना चाहता हूँ। अर्जुन ने कहा पुरातन कथा सुनना चाहता हूँ, मतलब जो सबसे पहली एकादशी जब प्रारंभ हुई तो वो क्या उसका जो है कारण है, किस कारण से एकादशी का जो है ये व्रत आरंभ हुआ। तो अर्जुन ने ये मतलब प्रश्न किया भगवान से। तो ऐसा प्रश्न हाँ बड़ा मुश्किल है करना, सोचना भी बड़ा मुश्किल है। अर्जुन ने ऐसा प्रश्न किया भगवान से कि मैं उसकी पुरातन कथा सुनना चाहता हूँ। एकादशी समं नास्ति कृत्वा यज्ञ सहस्रकं उक्ता त्वया कथं देव पुण्येयं सर्वतस्तिथिः। हाँ, तो भगवान krishna कहते हैं कि हे अर्जुन सुनो, सतयुग में एक घटना ऐसी हुई कि जब एकादशी का जो है प्रारंभ हुआ है, तो सतयुग में एक घटना ऐसी हुई कि महाभयानक मुर नामक दैत्य उत्पन्न हुआ जो देवताओं को कष्ट देने वाला था, बहुत अद्भुत और महाभयानक था। सर्वेभ्योपि पवित्रेयं कथम हि एकादशी तिथि पुराकृत युगे पार्थ मुरुनामा हि दानवः। अत्यद्भुतो महारौद्रः सर्वदेव भयंकरः इंद्रोपि विनिर् विनिर्जितस्तेन ह्याद्यो देव पुरंदरः।
तो ये महा अद्भुत असुर था, समस्त देवताओं को भय देने वाला था और आ, उसने इंद्र को भी और आदित्य को, वसु को और ब्रह्मा, वायु, अग्नि, इन सब देवताओं को बस में कर लिया था। आदित्या वसवो ब्रह्मा वायुरग्निस्तथैव च देवता निर्जितास्तेन यत्युग्रेण च पांडव। तब इंद्र ने उसका सब वृत्तांत शिवजी से कहा। इंद्र ने ये सब वृत्तांत शिवजी से कहा कि हे देव, हम सब देवता लोग अपने लोक से गिरकर पृथ्वी पर भ्रमण कर रहे हैं। एक असुर के कारण सब देवताओं को जो है अपने अपने लोक छोड़ने पड़े, भागना पड़ा और पृथ्वी पर घूमना पड़ा। तो देवता लोग पृथ्वी में घूमे, ये बड़े कष्ट की बात है और बहुत ही उनके लिए लज्जा की बात है कि पृथ्वी में घूमें। हम्म। इंद्रेण कथितः सर्वो वृत्तान्तः संकराय वे सर्वलोके परिभ्रष्टा विचरामो महीतले। तो हे देव, इंद्र कहते हैं, हे देव, अब देवताओं की कौन सी दशा होगी, इसका उपाय बतलाइए। तब महादेव जी बोले कि हे इंद्र, जहाँ जगतपति श्री krishna शरणागतों के रक्षक हैं, गरुड़ध्वज भगवान हैं, वहाँ पर जाओ। हम्म। इंद्रेण कथिता सर्वा वृत्तान्ता संग्राय वे सर्वलोके परिभ्रष्टा विचरामो महीतले। उपायं ब्रूहि मे देव त्रिदशानां तु का गतिः। गच्छ गच्छ सुरश्रेष्ठ यत्रास्ति गरुड़ध्वजः। हम्म, तो वे भगवान जो है शरणागतों के रक्षक हैं और जगन्नाथ जगत के नाथ हैं, हा? तो उनकी बात सुन करके, शिव जी की बात सुन करके जो देवराज इंद्र हैं वो फिर वहाँ जाते हैं। शरण्यश्चा जगन्नाथा परित्राण परायणः ईशस्य वचनं श्रुत्वा देवराजो महामना। तो हे अर्जुन, देवराज इंद्र जो है सब देवताओं के साथ वहाँ पर गए जहाँ पर भगवान सोए हुए थे। त्रिदश सहिता सर्व गतस्तत्र धनंजय यत्र देवो जगन्नाथा प्रसुप्तो ही जनार्दनः। हम्म, तो भगवान जो है जल में सोए हुए हैं। तो ऐसा दर्शन करके इंद्र दोनों हाथों को जोड़ करके भगवान की स्तुति करने लगे। जल मध्य प्रसुप्तम तो दृष्ट्वा देवं जगतपतिं कृतांजलि पुटो भूत्वा इदं स्तोत्र मुदीरये।
हे देवताओं से वंदित पुरुषोत्तम, आपको नमस्कार है। तो ये कौन कह रहे हैं? इंद्र आदि सब देवता कह रहे हैं। हे देवताओं से वंदित पुरुषोत्तम, आपको नमस्कार है। हे दैत्य शत्रु, हे कमल नयन, हे मधुसूदन, हमारी रक्षा कीजिए। ओम नमो देव देवाय, देव देव सुबंदितः दैत्यारे पुंडरीकाक्ष त्राहिनो मधुसूदन। ये सब देवता गण दैत्यों से भयभीत होकर के आपकी शरण में आए हैं। हे जगन्नाथ, आप शरण देने वाले हैं, हा? और आप ही सबके कर्ता हैं और सबके कारण हैं। दैत्य भीता इमे देवां मया सह समागतां शरणं त्वं जगन्नाथ तुम कर्ता तुम च कारकः। आप सब जीवों की माता और पिता हैं, आप ही सबको उत्पन्न करने वाले हैं, सबका पालन करने वाले हैं और सबका नाश करने वाले हैं। त्वं माता सर्वलोकानां त्वमेव जगतः पिता त्वं स्थितिस्त्वं तथोत्पत्तिस्त्वं च संहार कारकः। हे प्रभु, आप देवताओं के सहायक हैं और आप ही शांति देने वाले हैं। आप पृथ्वी, आकाश और संपूर्ण जगत के उपकारी हैं। सहायस्त्वं च देवानां त्वं च शांतिकरः प्रभो, त्वं धरा च त्वम् आकाशः सर्वविश्वोपकारकः। आप स्वयं ब्रह्मा के रूप में सृष्टि उत्पन्न करते हैं, रुद्र के रूप में सृष्टि का संहार करते हैं और आप हाँ विष्णु के रूप में तीनों लोकों के पालन करने वाले हैं। आप ही हाँ, सूर्य और आप ही चंद्रमा और आप ही अग्नि देवता हैं। <clears throat> भवस्त्वं च स्वयं ब्रह्मा त्रैलोक्य प्रतिपालकः त्वं रविस्त्वं शशांकश्च त्वं च देवो हुताशनः। तो आप ही यज्ञ में जितनी सामग्रियां हैं तो आप ही जो है ये सब इनके रूप हैं। साकल्य, होम, आहुति, मंत्र, तंत्र, ऋत्विज और जप आप ही हैं। हे नाथ, आप ही यज्ञ हैं, आप ही यजमान हैं और आप ही फलों के भोक्ता हैं। हव्यम होमोहतस्त्वं च मंत्रतंत्र ऋतुजोजपः यजमानस्य यज्ञस्त्वं फलभोक्ता त्वमीश्वरः। आपसे रहित तीनों लोकों में और चर अचर में कुछ भी नहीं है, आपके बिना कुछ नहीं है, अर्थात आप सर्वव्यापी हैं। हे भगवान, हे देव, हे देवताओं के ईश्वर, हे शरणागत वत्सल, हे योगीश्वर, दैत्यों से पराजित हुए वैभवहीन सब देवता भयभीत होकर आपके शरण में हैं, आप रक्षा कीजिए। ना तो या रहितम किंचन त्रैलोक्ये सा चराचरे भगवन देव देवेश शरणागत वत्सल त्राहि त्राहि महायोगिन भीतानां शरणं भव दानवैर्निर्जिता देवा स्वर्गभ्रष्टा कृता विभो।
तो हे जगतपति, अपने लोक से भ्रष्ट होकर हम सब देवता पृथ्वी तल पर भ्रमण कर रहे हैं। इंद्र की बात सुनकर के विष्णु भगवान बोले, हम्म, स्थान भ्रष्टा जगन्नाथ है विचरन्ति महीतले, इंद्रस्य वचनम श्रुत्वा विष्णुर्वचनम अब्रवीन। तो भगवान जो है अब इंद्र से बात करते हैं। इंद्र से क्या बोले भगवान कि हे इंद्र, ये मायावी दैत्य कौन है जिसने सब देवताओं को जीत लिया है? उसका स्थान क्या है, उसका नाम क्या है, उसका बल क्या है और किसके आश्रय में है? कोसौ दैत्यो महामायो येन देवा येन विनिर्जितां किम स्थानं तस्य किम नाम किम बलस्कस्तदाश्रयः। तो हे इंद्र, ये सब निर्भय होकर कहो। तब इंद्र बोले, इंद्र बोले, हे देव, हे देवताओं के ईश्वर, भक्तों के ऊपर कृपा करने वाले हे भगवान। एतत्सर्वं समाचक्षो भगवन् निर्भयो भयो भगवन् देव देवेश भक्तानुग्रह कारक। तो हे देव, ब्रह्मा जी के वंश में पहले महाउग्र देवताओं को दुख देने वाला नाड़ी जंघ नामक दैत्य उत्पन्न हुआ था। दैत्य पूर्वं महानासीन नाड़ी जंघ इति स्मृतः ब्रह्मवंश समन्भूतो महोग्रासुरसूदनः। तो ये जो दैत्य था ये सुरसूदन था, सुर यानी देवताओं को कष्ट देने वाला था। हम्म। तो उसका जो पुत्र है महाबली मुर नाम का एक असुर हुआ है। उसका महाबली विख्यात मुर नामक पुत्र हुआ है और चंद्रावती नाम उसकी श्रेष्ठ नगरी है। तस्य पुत्रोति विख्यातो मुरनामा महासुरः तस्य चंद्रावती नाम है नगरी च गरीयसी। हम्म। सब देवताओं को उसने अपने अधीन करके और स्वर्ग से निकालकर वो महापराक्रमी दुष्ट उस नगरी में निवास करता है। तस्यां वसंत दुष्टात्मा विश्वं निर्जित्य वीर्यवान सुरान शुभसमानिन्ये निराकृत्य त्रिविष्टिपान। हाँ, तो उसने सबको पराजित कर दिया है और सबको अपने अपने स्थान से हटा दिया है और उसने सभी देवताओं का रूप धारण करके आ, सब अधिकार अपने ऊपर ले लिए हैं। इंद्र का भी स्थान आ, उसने छीन लिया है। हाँ।
इंद्र का स्थान उसने छीन लिया है, अग्नि देवता का स्थान छीन लिया है, यमराज का स्थान छीन लिया है, वायु का स्थान छीन लिया है, चंद्रमा का स्थान छीन लिया है और वरुण का भी स्थान छीन लिया है और सूर्य का भी स्थान छीन लिया है और स्वयं इन सब रूपों को धारण करके वो स्वयं ही सब देवताओं का कार्य कर रहा है। सूर्य बन करके वो स्वयं ही तप रहा है। हम्म। इंद्राग्नि यमवायवीस सोम निर्वृति पासिनाम पदेशु स्वयमेवासीन सूर्यो भूत्वा तपत्यपि। हे प्रभु, हाँ, तो वो स्वयं मेघ बन करके, हाँ, जलों की, जल की वर्षा करता है, सब देवताओं से अजेय है। हे विष्णु, उस दानव को मारकर देवताओं को आप विजयी कीजिए। हम्म। हम्म। पर्जन्या स्वयमेवासीन अजेया सर्वदेवता जयित्वं दानवं विष्णो सुराणां जयमावह। तब उसका वचन सुनकर भगवान क्रोधित होकर इंद्र से कहने लगे। तो भगवान क्रोधित हुए। क्यों क्रोधित हुए? कि कोई जो असुर है अगर पृथ्वी का भार बनता है या देवताओं से विरोध करता है तो भगवान हाँ पृथ्वी की रक्षा के लिए, पृथ्वी का भार उतारने के लिए और देवताओं की रक्षा करने के लिए हाँ, ऐसे व्यक्ति का विनाश करते हैं। इसलिए भगवान ने क्रोध में भर करके हाँ, इंद्र से कहा हम्म, कि हे इंद्र, तुम्हारे शत्रु उस बलशाली महाबली दैत्य को मैं मारूंगा। तस्य तन्वचनं स्वयं तत् तस्य तन्वचनं श्रुत्वा कोपाविष्टो जनार्दनः उवाच शक्रं देवेंद्र हनिष्येतं महाबलम। तब देवताओं ने हाँ, हाँ, हजारों दिव्य अस्त्रों से सुसज्जित असंख्य दैत्यों के साथ दैत्य दैत्येंद्र मुर को गरजते हुए देखा। हम्म। दृष्टो देवस्तु दैत्येंद्रो गर्जमानस्तु दानव। हम्म, क्षमा करें, अब इसके पहले भगवान कहते हैं, भगवान कहते हैं कि हे इंद्र, तुम सब लोग एक साथ चंद्रावती पुरी को चलो। ये सुनकर भगवान विष्णु को आगे करके सब देवता चल दिए। तो सभी देवता अब जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? चंद्रावती पुरी में जा रहे हैं। प्रयांतो सहिता सर्वे चंद्रावत्यां महाबला इत्युक्त्वा प्रेयो सर्वे पुरस्कृत्य हरिं सुराम। तब देवताओं ने आ, देखा कि असंख्य दैत्यों के साथ में जो मुर नाम का आ, दैत्य है, राजा है दैत्यों का, वो गरज रहा है। दृष्टो देवस्तु दैत्येन्द्रो गर्जमानस्तु दानव असंख्यात सहस्रस्तु दिव्य प्रेरणायुध।
और इस बलशाली असुर मुर के भय के मारे देवता युद्ध से भागकर दसों दिशाओं को भागे। तो भगवान के सामने भी देवता भाग रहे हैं। हाँ। हन्यमानास्तदा देवा असुरैर्बाहुशालिभिः संग्रामं ते समुत्सृजय पलायन्ते दिशो दश। हाँ तो यहाँ पर ये बताया गया है कि आ, आ, इस बलशाली असुर के द्वारा जब आ, देवताओं को जो है आ, प्रहार लगे, इस असुर ने जो है अपने आयुधों के द्वारा देवताओं पर प्रहार किया, तो जितने भी देवता थे दसों दिशाओं को भागे, युद्ध को छोड़ करके सब भागने लगे। हम्म। हन्यमाना तदा देवा असुर बाहुशालिभिः संग्रामं ते समुत्सृज्य पलायन्ते दिशो दश। तब भगवान को हाँ संग्राम में खड़ा हुआ देख करके हाँ जितने असुर थे नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्र लेकर के दौड़े। तो केवल एक भगवान ही थे जो नहीं भागे थे, बाकी सब देवता भागे। तो आप अकेले भगवान को देखकर जितने दैत्य हैं अपने हर प्रकार के अस्त्र शस्त्र लेकर के भगवान की ओर दौड़े। ततो दृष्ट्वा हृषीकेशं संग्रामे समुपस्थितम् अन्वधावन्नभिक्रुद्धा विविधायुध पाणयः। इसके बाद उनको दौड़ते हुए देख करके भगवान ने क्या किया? भगवान के हाथ में क्या है? शंख, चक्र और गदा हम्म, धारण किए हुए हैं। तो उन्होंने सर्प के समान बाणों से उनके शरीरों को बींध डाला। तो एक भगवान ही थे जो कि उस युद्ध में खड़े थे, हाँ, और अकेले हैं भगवान। हाँ। अथ तान प्रद्रुतान दृष्ट्वा शंखचक्र गदाधरः विव्याध सर्वगात्रेषु शरराशि विश्वोपमय। विष्णु के हाथ से मारे गए सैकड़ों असुर नष्ट हो गए, परंतु एक वही दानव विचलित न होकर बार बार युद्ध करता रहा। अब जैसे देवता भागे उसी प्रकार से दैत्य भी भागे भगवान के प्रहार से, लेकिन एक वही मुर था जो कि खड़ा रहा। अब देवताओं में केवल भगवान अकेले हैं युद्ध करने के लिए, और दैत्यों में अकेला मुर है जो युद्ध करने के लिए तैयार है। तेना हतास्ते ससौ दानवान्यधनं गताम एकांगो दानवा स्थित्वा युद्धमानो मुहुर्मुहुः। जो भगवान के छोड़े हुए आयुध को अपने तेज से कुंठित करने लगा। हम्म। तस्योपरि हृषीकेशो यद्यन्यायुधम् उत्सृजन् पुष्पवत्तं समभ्येति कुंठितं तस्य तेजसा। तो भगवान जो जो भी आ, शस्त्र अस्त्र उसको मारते हैं मुर को, तो वो सब जो है आ, फूल के समान हो जाते हैं। है? तो मुर असुर का जो तेज इतना था कि भगवान के अस्त्र शस्त्र भी उसके ऊपर जब गिरते हैं तो फूल के समान हो जाते हैं। हम्म। जब अस्त्र से भी भगवान उसे न जीत सके तब परिघ के समान बाहुओं से युद्ध करने लगे। हम्म। शस्त्रास्त्रैर्विद्यमानोपि यदा जेतुम न शक्यते योध चा तथा क्रुद्धो बाहु भी परिघोपमे। दोनों में देवताओं के मान से दस हजार वर्ष पर्यंत बाहु युद्ध हुआ। सोचिए, देवताओं की गणना से दस हजार साल है ना, और एक देवताओं का एक साल जो है हमारे तीन सौ साठ साल के बराबर है। तो आप सोचिए कि दस हजार देवताओं का वर्ष है ना, तो दस हजार का मतलब गुण तीन सौ साठ से गुणा करना है, तो अगर दस से गुणा करें दस हज़ार में तो एक लाख हो जाएगा, एक लाख गुणा छत्तीस तो छत्तीस लाख हो जाएगा, है ना। हाँ, छत्तीस लाख, सोचिए छत्तीस लाख साल तक क्या हुआ, बाहु युद्ध हुआ असुर के साथ। <laughs> बाहु युद्ध हुआ, भुजाओं से ही युद्ध हुआ। हाँ, तो उसके भी अस्त्र शस्त्र काम नहीं कर रहे भगवान के ऊपर, और भगवान के अस्त्र शस्त्र उसके ऊपर काम नहीं कर रहे हैं। तो भुजाओं से युद्ध दस लाख छत्तीस लाख साल तक हुआ, और उसे थक करके भगवान बद्रिकाश्रम को चले गए। अब भगवान थक गए तो भगवान के शरीर में थकान तो है नहीं, उनका शरीर तो आध्यात्मिक है, लेकिन भगवान दिखा रहे हैं, भगवान दिखा रहे हैं, है ना। तो भगवान क्यों दिखा रहे हैं? क्योंकि उसे कुछ इस प्रकार का वर मिला हुआ है कि किसी के द्वारा, किसी पुरुष के द्वारा ना मारा जाए। तो भगवान जो है अब उसके मारने के लिए युक्ति जो है निकालते हैं। तो भगवान की युक्ति इसी प्रकार की है कि वो समझ रहा है कि भगवान थक गए, हाँ, और भगवान दिखा रहे कि मैं थक गया, हाँ। तो भगवान बदरिकाश्रम को चले गए। बाहुयुद्धम कृतम तेन दिव्यम वर्ष सहस्रकम तेन श्रांतः स भगवान गतो बदरिकाश्रमम। वहाँ पर हेमवती नाम की एक सुंदर गुफा में भगवान शयन करने के लिए प्रवेश कर गए। तत्र हेमवती नामनी गुहा परम शोभनाम ताम प्रविश्य महायोगी शयनार्थम जगतपति। ही अर्जुन, दस योजन दस योजन की गुफा में एक ही द्वार है। दस योजन का मतलब 120 किलोमीटर। <laughs> 120 किलोमीटर की लंबी गुफा है और एक ही दरवाज़ा है।
और कोई कोई दूसरा दरवाज़ा नहीं है, एक ही दरवाज़ा है, हैं? तो भगवान कहते हैं कि मैं वहाँ उसके भय से हाँ, सो गया। तो भगवान <laughs> भगवान को किसी से भय नहीं है, लेकिन भगवान को थकान भी हो रही है और भगवान को भय भी हो रहा है। तो ये सब जो है भगवान की लीला है, है? क्योंकि अगर आ, किसी ने वरदान प्राप्त कर लिया है कि किसी पुरुष के द्वारा नहीं मारा जाएगा, तो भगवान इस प्रकार की लीला करते हैं कि जैसे उसके डर से भाग गए, युद्ध छोड़ के भाग गए और उससे युद्ध करते करते थक गए। हम्म। योजन द्वादशायामा एक द्वारा धनंजय अहम तत्र प्रसुप्तोस्मि भयभीतो न संशयः। तो हे अर्जुन, मैं उस युद्ध से थक गया और वो दानव उस गुफा में भी मेरे पीछे पीछे लगा रहा। <laughs> भगवान कह रहे हैं, हाँ, महायुद्धेन तेन वै श्रांतोहम पांडुनंदन दानवः पृष्ठतो लग्नः प्रवेश सताम गुहाम। वहाँ मुझे सोया हुआ देख करके अपने मन में विचारने लगा कि दैत्यों के संहार करने वाले विष्णु को अब मैं मारूंगा। आप पहली बार विश्व के इतिहास में वो सोच रहा है कि मेरे द्वारा विष्णु मारे जाएंगे। अभी तक तो कोई असुर नहीं मार पाया krishna को, लेकिन अब मैं जो है krishna को मार दूंगा तो मेरा जो है इतना नाम हो जाएगा कि आज तक किसी ने जो काम नहीं किया वो काम मैंने किया। <laughs> तो भगवान इस प्रकार हाँ, की जो है चाल चलते हैं कि असुर जो है ऐसा सोचने लगा। हम्म। प्रसुप्तम माम तदा दृष्ट्वा चिन्तयन् दानवो हृदि हरिमेनं हनिष्येऽहं दानवानां क्षयावहम्। वो दुर्बुद्धि विचार कर ही रहा था कि उसी समय मेरे शरीर से एक प्रभावशाली कन्या उत्पन्न हुई। हम्म। एवं दुर्मतेस्तस्य व्यवसायं व्यवस्थितां समुद्भूतां मांगेभ्यः कन्यकां च महाप्रभाम्। तो एक बड़ी ज्योतिर्मय कन्या उत्पन्न हुई, उसके शरीर से तेज निकल रहा था, हाँ, और भगवान के शरीर से उत्पन्न हुई। तो भगवान कह रहे हैं कि मेरे ही शरीर से जो है वो कन्या उत्पन्न हुई। हम्म। हे अर्जुन, जब उस मुर दैत्य ने उस देवी को देखा कि अरे दिव्य शस्त्रों को लिए हुए युद्ध के लिए तैयार खड़ी है, हम्म। दिव्य प्रेरणा देवी युद्धाय समवस्थिता ईक्षिता दानवेन्द्रेण मुरुणा पांडुनंदन मुरुणा पांडुनंदन। हम्म। उस समय स्त्री के युद्ध के लिए कहने पर मुर दैत्य ने युद्ध की इच्छा की, तो वह स्त्री उस दैत्य के साथ निरंतर युद्ध करने लगी। उसके भयंकर युद्ध को देख करके वो विस्मित हो गया। अब मुर दैत्य भी विस्मित हो गया। हम्म। हम्म। युद्धम समाहितम तेन स्त्रिया तत्र प्रयाचितं तेनायुध सा नित्यं तद्दृष्ट्वा विस्मयं गतः।
ऐसी भयानक कन्या किसने बनाई है जो अति प्रबल वज्रपात कर रही है? ऐसा कहकर वो असुर उस कन्या के साथ युद्ध करने लगा। बहुत विस्मित हो रहा है, कितनी शक्तिशाली कन्या किसने उत्पन्न की। <laughs> हाँ। केनेयं निर्मिता रौद्रा अत्युग्रासनी पातनी इत्युक्त्वा दानवेन्द्रोऽसौ युधे कन्यातया। जब वह भुजा में शस्त्र लेकर के, क्षमा करिए, तो वो जो है उस कन्या के साथ युद्ध करने लगा। तब उस महादेवी ने उस बलि दैत्य को तुरंत रथ रहित करके क्षण मात्र में उसके सब अस्त्र शस्त्र काट दिए। क्षण मात्र, एक क्षण का मतलब है चार मिनट। चार मिनट में उसके सब अस्त्र शस्त्र काट दिए और उसके शरीर का हाँ, जितना अमृत है वो भी समाप्त कर दिया। हम्म। ततस्तया महादेव्या त्वरया दानवो बली छित्त्वा सर्वाणि शस्त्राणि छलेन वीरथा कृतः। हम्म। जब वह हाथ में शस्त्र लेकर महाबलपूर्वक दौड़ा तब देवी ने उसकी छाती में एक घूंसा मारकर उसे गिरा दिया। बाहु प्रणोपेतो धावमानो महाबलान तलेना हत्य हृदय तया देव्या निपातितः। हम्म। फिर उठ करके कन्या को मारने के लिए दौड़ा तो देवी ने क्रोधित होकर उसका सिर काट डाला। हम्म। पुनरुत्थाय सोधावन कन्याहनन कांक्षया दानवं पुनरायांतं रोषेणाहत्य तच्छिरः। क्षण मात्र में उस असुर को मारकर पृथ्वी में गिरा दिया और सिर कटा हुआ वो दैत्य यमलोक को पहुंचा। क्षणान्न पातयामास भूमौ तत्र महासुरं कृत्वा कृत शिरः शोथ यो वैश्वता यो वैवस्वतालयम्। और बचे हुए असुर दीन होकर पाताल लोक में भाग गए। तब भगवान उठे और अपने सम्मुख मरे हुए दैत्य को देखा। भगवान ऐसी लीला कर रहे हैं कि मेरे सोने पर किसने उठा, किसने मारा मेरे शत्रु को। हम्म, हम्म। शेषा भयार्दिता दीना पातालम में विसुर्दिशा तथा समुत्थितो देवः पुरो दृष्ट्वा हुरम पुरो दृष्ट्वा सुरम हतम। हम्म। तो जितने भी असुर थे, मधु, जो मुर असुर जब मारा गया तो बाकी जितने भी शेष बचे असुर वो दिन होकर के पाताल में घुस गए। लेकिन उस समय भगवान जागे और देखा कि सामने असुर मरा पड़ा है। हम्म।
और क्या देखा भगवान ने? कन्या को अपने सामने नम्रतापूर्वक दोनों हाथ जोड़े खड़ी देखा। कन्या जो है दोनों हाथ जोड़कर खड़ी है। तो जगत के स्वामी विष्णु भगवान विस्मित होकर प्रसन्न मुख से उससे पूछने लगे। कन्यां पुरा स्थितां चापि कृतांजलि पुटां विस्मयोत्फुल्ल बदनः प्रोवाच जगतां पति। इस दुष्ट दैत्य को जिसने कि गंधर्व और इंद्र, पवन आदि सब देवताओं को जीत लिया था, किसने मारा है? केनायं निहता संख्ये दानवो दुष्ट मानसः येन देवा सगंधर्वा सेन्द्राश्च सामरुद्गणाम। किसकी दया से भागा हुआ मैं सुरक्षित हुआ हूँ? भगवान देखिए अपने भक्तों को कितना आदर देते हैं। तो भगवान क्या कहते हैं, किसकी दया से मैं भागा हुआ सुरक्षित हुआ हूँ? कि मैं भय से भाग रहा था, हैं? और अब भागने का कोई कोई दूसरा रास्ता ही नहीं था और वो मुझे मारने के लिए आ गया था, तो किसकी दया से मैं सुरक्षित हुआ हूँ? भगवान इस प्रकार बोल रहे हैं। तब कन्या बोली, हे प्रभु, आपके अंश से उत्पन्न जो मैं हूँ तो मैंने ही दैत्य को मारा है। केन कारुण्य भावेन रक्षितो हम पलायितः मना मया विनिहतो दैत्य त्वद्वंशोद्भूतया प्रभो। हे हरि, हे भगवान, आपको यह शयन करते देखकर मारने को तैयार हुआ। इस तीनों लोगों के कंटक हाँ, का ऐसा विचार जान करके मैंने इसका वध कर दिया है। दृष्ट्वा सुप्तं हरे त्वां तो यतो हन्तुं समुद्यतः त्रैलोक्यकण्टकस्येत्थं व्यवसायं प्रबुद्धे च। हम्म, हम्म। तो मैंने इस दुरात्मा दैत्य को मारकर देवताओं को निर्भय किया है। सब शत्रुओं को भय देने वाली मैं आपकी महाशक्ति हूँ। तो वो देवी जो है, हाँ, ऐसा नहीं सोचती है कि भगवान ने अगर मुझे इतना स्वतंत्र बता दिया है और हाँ, ये भी बता दिया कि मैंने भगवान की रक्षा की है तो मैं अपने को ऐसे समझूं। नहीं, तो जितने देवता लोग हैं भगवान के निकट रहते हैं, भगवान के भक्त हैं, यहाँ तक कि माया देवी भी, तो कोई अपने को स्वतंत्र नहीं समझते। और भगवान स्वतंत्र हाँ रूप से हाँ, कहते हैं कि तुमने मेरी रक्षा की है, तुमने मुझे संकट से निकाला है, है ना। लेकिन उसने ऐसा नहीं कहा। हुँ? उसने कहा कि मैं आपकी ही महाशक्ति हूँ। उसने कहा कि तदेवाहम महाशक्ति ही सर्वशत्रु भयंकरी, सभी शत्रुओं को भय देने वाली मैं आपकी महाशक्ति हूँ, तो मैं ही आपकी महाशक्ति हूँ। हम्म।
हम्म। तो भगवान कहते हैं, हैं? हाँ अच्छा हाँ तो वो देवी कहती है कि मैंने तीनों लोगों की रक्षा के लिए इस भयंकर दानव को मारा है। हे प्रभु, इस दानव को हता मरा हुआ देख करके आपको क्या आश्चर्य हुआ है, सो मुझे कहिए। वो कहती है आपको क्या आश्चर्य हो रहा है, मैंने तो मारा इसको, आपको क्या आश्चर्य हो रहा है वो मुझे बताइए। त्रैलोक्य रक्षणार्थाय हतो लोके भयंकरः निहतं दानवं दृष्ट्वा किमाश्चर्यं वद प्रभु। श्री भगवान बोले, हे देवी, मैं अस, इस असुर के मारने से तेरे ऊपर प्रसन्न हूँ। देवताओं को आनंद हुआ और वे हृष्ट पुष्ट हुए। निहते दानवेन्द्रस्मन् संतुष्टोऽहं त्वया नघे हृष्टा पुष्टा समय देवा आनंदा समय जायते। हाँ। तो भगवान बोले कि हे देवी, हाँ, मैं तुम्हारे ऊपर बहुत प्रसन्न हूँ। देवताओं को आनंद हुआ है और वे बहुत हृष्ट पुष्ट हो गए हैं। तुमने देवताओं की जो भलाई की है, इसे तीनों लोकों में आनंद छाया हुआ है और मैं तुमसे प्रसन्न हूँ, इसलिए हे देवी तुम मुझसे कुछ वर मांगो। आनंदस्त्रिषु लोकेषु देवानां यस्त्वया कृतः प्रसन्नस्मे नघे तुभ्यं वरं वरय सुव्रते दामि तेन संदेहो यत्सुरैरपि दुर्लभम। तो भगवान ऐसा कह रहे हैं कि जो देवताओं को भी दुर्लभ है वो तुम मुझसे वर मांगो। हम्म। तो उस देवी ने कहा कि हे देव, यदि आप संतुष्ट हैं, यदि आप मुझे वर देना चाहते हैं तो मुझे ऐसा वर दीजिए कि जिसके द्वारा अपना व्रत करने वाले मनुष्यों को मैं महापापों से छुड़ा दूं। उपवास का जो फल है उसे आधा फल रात्रि में भोजन करने वालों को प्राप्त हो। तारे हम महापापाद उपवास है परम नरम उपवास से यत्पुण्यम तस्यार्धम नक्त भोजन। और मुझे आप ऐसा वरदान दीजिए कि जो इंद्रियों को वश में करके व्रत करता रहे तो उसे वैष्णव स्थान यानी वैकुंठ में सैकड़ों करोड़ों कल्पों तक निवास प्राप्त हो। मुझे ऐसा वरदान दीजिए कि मैं उनको वैकुंठ प्रदान कर दूं। हम्म। तो वो जो है जितेंद्रिय होकर के जो व्रत करेगा और एकादशी का आदर करेगा। हम्म। सगत्वा वैष्णवम स्थानम कल्पकोटि शतानि च भुंजानो विविधान गोपान भोगान उपवासी जितेंद्रिय। हे भगवान, आपकी प्रसन्नता से मुझे यह वरदान मिले और जो मेरा उपवास करे। हम्म।
तो उसको जो है आप धर्म भी प्रदान करिए, धन भी प्रदान करिए और मुक्ति भी प्रदान करिए। उसने देवी ने कहा जो मेरा उपवास करें, धन, धर्म और मुक्ति सब कुछ प्रदान कीजिए। तो भगवान बोले हे कल्याणी, तुमने जो कुछ कहा है वही सब होगा। हम्म। सगत्वा वैष्णवं स्थानं कल्पकोटे शतानि च भुञ्जानो विविधान् भोगान् उपवासी जितेन्द्रियः। भगवन् त्वं प्रसादेन भवत्वेष वरो मम उपवासं जनक्तं च एकभुक्तं करोति यः। तस्य धर्मज्ञ वित्तं तस्य धर्मज्ञ तस्य धर्मं च वित्तं च मोक्षं देहि जनार्दन। हम्म। तो फिर भगवान कहते हैं, भगवान कहते हैं कि हे देवी, तुमने जो कुछ कहा है वैसा ही सब कुछ होगा। त्वं यत्त्वं वदसि कल्याणी तत्सर्वं च भविष्यति। और जो लोग मेरे भक्त हैं और जो मनुष्य तुम्हारे भक्त हैं, वे तीनों लोकों में प्रसिद्ध होकर मैंने मेरे निकट निवास करेंगे। यत्त्वं वदसि कल्याणी तत्सर्वं च भविष्यति। मम भक्ताश्च ये लोकास् तव भक्ताश्च ये नरां त्रिषु लोकेषु विख्याता प्राप्स्यन्ति मम की प्राप्स्यन्ति मम सन्निधिं। हे पराशक्ति, तू एकादशी के दिन उत्पन्न हुई है, इससे तेरा नाम एकादशी है। तो भगवान ने इस देवी को एकादशी का नाम दिया। तो सबसे पहले एकादशी यही है जो भगवान के शरीर से उत्पन्न हुई थी। और मैं तुम्हारा व्रत करने वाले का सब पाप भस्म करके, हाँ, नष्ट ना होने वाला पद दे दूंगा। एकादश्याम समुत्पन्ना मम भक्ति परायणाम अत एकादशीत्येवं तव नामे भविष्यति। दग्ध्वा पापानि सर्वाणि दास्यामि पदमव्ययं तृतीया चाष्टमी चैव नवमी च चतुर्दशी। और एकादशी मुझे सबसे अधिक प्यारी है। मैं सत्य कहता हूँ कि सब तीर्थों से, सब दानों से और सब व्रतों से अधिक पुण्य एकादशी का, हाँ, होगा। हम्म। एकादशी विशेषेण तिथियों में महाप्रिया सर्वतीर्थाधिकं पुण्यम सर्वदानाधिकं फलम। हम्म। श्री भगवान उसको ऐसा वर प्रदान करके उसी स्थान में अंतर्धान हो गए। तो भगवान को कोई आने जाने की जरूरत नहीं है, वहीं से बिना चले भगवान अपने वैकुंठ में जा सकते हैं। हम्म। तो भगवान अंतर्धान हो गए। सर्वतः सर्वव्रताधिकं चैव सत्यं सत्यं वदामि ते एवं दत्त्वा वरं तया तस्या तत्रैवान्तर्धीयते।
और तब से एकादशी तिथि हृष्ट पुष्ट हो गई और संसार में पूजनीय हो गई। हे अर्जुन, जो मनुष्य एकादशी व्रत करेंगे उनके शत्रुओं का मैं नाश करूंगा और परम गति दे दूंगा। हरि बोल। और जो एकादशी के दिन महाव्रत को करेंगे उनके विघ्नों का मैं नाश करूंगा और सब सिद्धियों को भी दूंगा। हे कुंती पुत्र, इस प्रकार एकादशी की उत्पत्ति हुई। हरामि तेषां विघ्नांश्च सर्वसिद्धिं ददामि च एवं मुक्ता सबुत्ति एवं मुक्ता समुत्पत्तिर एकादश्या प्रथा सुता। ये एकादशी संपूर्ण पापों का नाश करने वाली है, संपूर्ण सिद्धियों को देने वाली है। परम पवित्र एक ही तिथि संसार में उदय हुए है। ये हे अर्जुन, शुक्ल पक्ष कृष्ण पक्ष का भेद ना रखकर दोनों पक्षों में व्रत करना उचित है और द्वादशी युक्त एकादशी सबसे उत्तम है। सब व्रत करने वालों को अंतर ना करना चाहिए। उदिता सर्वलोकेषु सर्वसिद्धि करे तिथि शुक्ला वाप्यथवा कृष्णा इति भेदं न कारयेत्। कर्तव्ये उभये पार्थ न तुल्या द्वादशी तिथिः। तो भगवान ही कह रहे हैं कि जितने भी व्रत करने वाले हैं उनको अंतर नहीं करना चाहिए, हैं? चाहे तिथि एकादशी, चाहे तिथि कृष्ण पक्षी हो और चाहे शुक्ल पक्षी हो, कोई अंतर नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोनों पक्षों की तिथि एक ही होती है। एकादशी का व्रत जो मनुष्य करते हैं वे गरुड़ध्वज भगवान के वैकुंठ पद को प्राप्त होते हैं। उपवासं प्रकुर्वन्ति एकादश्यां नराशये ते पान्ति परमं स्थानं यत्रास्ते गरुड़ध्वजः। लोकों में वे ही मनुष्य धन्य हैं जो विष्णु की भक्ति करते हैं और एकादशी के महात्म्य को पढ़ते हैं। तो मैं पढ़ रहा हूँ महात्म्य एकादशी का, हाँ, और आप लोग भी सुन रहे हैं तो आप भी पढ़ रहे हैं। हम्म। धन्यास्ते मानवालोके विष्णु भक्ति परायणाम एकादश्यास्तु माहात्म्यम सर्वकालम तो यह पठेन। एकादशी को निराहार रहकर दूसरे दिन भोजन करना चाहिए। हम्म, और भगवान की प्रार्थना करनी चाहिए कि हे पुंडरीकाक्ष, हे अच्युत, मैं आपकी शरण में हूँ, आप मेरी रक्षा कीजिए।
यस्वमेधस्य तत्पुण्यं तदाप्नोति न संशयाम् इत्युच्चार्य ततो विद्वान् पुष्पाञ्जलिमथार्पयेन्। अष्टाक्षरेण मन्त्रेण त्रि त्रिजप्मा त्रिजप्तेनाभिमन्त्रितम् उपवासः फलं प्रेप्सुः पिबेत् पिबेत् पात्रे गतं जलम्। व्रत के फल की इच्छा करने वाला मनुष्य भगवान के लिए kirtan करे, भगवान का गुणगान करे। अष्टाक्षरेण मंत्रेण त्रिर् त्रिजिप्तेनाभिमंत्रितम उपवास फलम प्रेप्सु पिबेत पात्रे गतम जलम। तो भगवान अर्जुन से कह रहे हैं कि ये एकादशी का व्रत करना बहुत उचित है। विष्णु की भक्ति करने वाले विष्णु भक्त के मुख से जो मनुष्य सुंदर हाँ मंगलदात्री कथा दिन रात सुनते हैं। तो जो लोग ऐसा करते हैं, यह शृणोति दिवारात्रो नरो विष्णु परायणाम तद्भक्त मुख निष्पन्नाम कथाम विष्णु सुमंगलाम। तो इस कथा का अब महात्म्य बता रहे हैं भगवान। अर्जुन से कह रहे हैं कि हे अर्जुन, विष्णु की भक्ति करने वाले विष्णु भक्त के मुख से जो मनुष्य सुंदर सुंदर मंगलदात्री कथा दिन रात सुनते हैं, वे करोड़ों कल्पों तक विष्णु लोक अर्थात वैकुंठ में आनंद करते हैं। जो एकादशी महात्मा का एक पाद भी श्रवण करता है। एक पाद का मतलब है कि श्लोक का चौथा हिस्सा, क्योंकि प्रत्येक श्लोक में चार पाद होते हैं, है ना? तो चौथाई, चार चौथाई होते हैं, है ना? तो इस तो एकादशी महात्मा का हाँ, एक पाद भी श्रवण करे जैसे मैं श्लोक पढ़ रहा हूँ तो उसमें चार पाद में प्रत्येक श्लोक है है ना? तो जैसे कोटि कल कल्प कोटि समायुक्त तो एक पाद हुआ, फिर दूसरा पाद विष्णु लोके मही पदे विष्णु लोके मह्यते, फिर तीसरा पाद एकादश्यास्य महात्म्यम, फिर चौथा पाद पादमेकम शृणोति यह। तो इस प्रकार से चार पादों में जो है एक पूरा श्लोक तैयार होता है। तो अगर एक पाद भी सुनता है, हैं, एकादशी महात्मा का एक पाद भी श्रवण करता है तो उसके ब्रह्म हत्या आदि पाप निस्संदेह दूर हो जाते हैं। इतना बड़ा पाप जो है, क्योंकि वैष्णव धर्म एकादशी के समान सनातन और प्राचीन व्रत कोई नहीं है। ये वैष्णव धर्म है, एकादशी का व्रत करना वैष्णव धर्म है। ब्रह्महत्यादिकं पापम नश्यते नात्र संशया विष्णुधर्मे सम नास्ति व्रतं नाम सनातनम। इति श्री भविष्योत्तर पुराणे श्री कृष्णार्जुन संवादे मार्ग शीर्ष कृष्ण एकादशी व्रत महात्म्यम संपूर्णम। तो मार्ग शीर्ष कृष्ण एकादशी के व्रत का महात्म्य पूरा हुआ। तो इसमें बड़ी सुंदर कथा है जिसमें कि एकादशी उत्पन्न हुई और पहली बार इसको एकादशी नाम मिला और सबसे पहले जो है एकादशी यही मनाई गई है और भगवान के शरीर से उत्पन्न हुई। तो इसका बहुत सुंदर महात्म्य है। धन्यवाद। मार्ग शीर्ष कृष्ण एकादशी महामहोत्सव की जय। हरे कृष्णा।